Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ अपनी सिस्टर के वेट हेयर Towel drying की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। I hope guys आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगे। तो गाइस, वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और हो सके तो वीडियो को अपने Friends एंड फैमिली के साथ शेयर भी कर देना। तो गाइज़, मेरी सिस्टर की काफ़ी ज़्यादा वीडियोज़ आपने देखी हुई हैं। आप सबको पता है कि उसके बाल काफ़ी ज़्यादा लंबे हैं, स्ट्रॉन्ग है, हेल्दी बाल हैं। तो मेरी सिस्टर ने किया था हेयर वॉश और हेयर वॉश करने के बाद वो Towel drying कर रही है। वैसे तो हमें ज़्यादा Towel drying नहीं करनी चाहिए, इससे हमारे बाल कमज़ोर होते हैं। जब भी आप हेयर वॉश करते हैं तो उसके बाद कुछ इस तरह से आप अपने बालों को सुखा सकते हैं। हमें वैसे नेचुरली, नेचुरल सनलाइट में ही अपने बालों को सूखने देना चाहिए। किसी भी तरह के हीटिंग टूल्स का आपको यूज़ नहीं करना चाहिए। ड्रायर का आप यूज़ बहुत ही ज़्यादा कम कीजिए। अगर आपको कहीं अर्जेंट जाना है तभी आप उसका यूज़ कीजिए। वैसे आप नेचुरल सनलाइट में ही अपने बालों को सूखने दें, इससे आपके बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहेंगे, स्ट्रॉन्ग रहेंगे। आप मेरी सिस्टर के बालों की लेंथ देख सकते हैं कि उसके बालों की लेंथ कितनी ज़्यादा अच्छी है, कितने सुंदर एंड स्ट्रॉन्ग बाल है। हेयर फॉल की प्रॉब्लम उसे बिल्कुल भी नहीं है। इसका कारण यही है कि वो अपने बालों की काफ़ी अच्छी केयर करती हैं, हेयर वॉश टाइम पर करते हैं और इसके अलावा ऑयलिंग, शैम्पू, कंडीशनर हर चीज़ मतलब बहुत अच्छी तरह से वो यूज़ करती हैं। अपने बालों की बहुत अच्छी हेयर केयर, वो पूरी Hair care routine उन्होंने रखी हुई है, जिससे कि बाल काफ़ी ज़्यादा उसके हेल्दी रहते हैं, स्ट्रॉन्ग रहते हैं। तो किस कुछ इस तरह से आप Towel drying कर सकते हैं। हमें बालों को बहुत ज़्यादा मतलब Towel drying नहीं करनी चाहिए। तो गाइज़, आप जब भी हेयर वॉश करते हैं ना, अब जैसे समर स्टार्ट हैं तो समर में ना आप जब भी हेयर वॉश करते हैं उससे दस मिनट पहले आप अपने बालों में दही लगा सकते हैं। दही लगाने से ना हमें डैंड्रफ की प्रॉब्लम भी बिल्कुल भी नहीं होगी और ईचिंग की प्रॉब्लम भी नहीं होगी। और हमारे दही जो है वो एज अ कंडीशनर भी वर्क करता है, मतलब कंडीशनर का पूरा काम करेगा, आपके बाल बिल्कुल सिल्की शाइनी स्मूथ हो जाएंगे। तो जब भी आप हेयर वॉश करते हैं उससे पहले आप दही का यूज़ कर सकते हैं। सिर्फ दस मिनट के लिए आप उसे लगा कर रख लीजिए और उसके बाद आप अपना जो जैसे आप हेयर वॉश करते हैं जो आपको शैम्पू यूज़ करना है वो आप यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए, Towel drying मेरी सिस्टर ने कर ली है, अब वो अपने बालों पे कॉम्बिंग कर रही हैं। वैसे हमें गीले बालों में कॉम्बिंग भी नहीं करनी चाहिए क्योंकि जो हमारे वेट हेयर होते हैं ना वो काफ़ी ज़्यादा वीक होते हैं, तो गीले बालों में हमें कॉम्बिंग भी बहुत ज़्यादा कम करनी चाहिए। तो मेरे सिस्टर के बालों में जितने भी टैंगल्स हैं वो सारे उसे रिमूव कर रही है।
गीले बाल ना हमारे थोड़े कमज़ोर होते हैं, तो जब बाल थोड़े सूख जाते हैं तभी हमें कॉम्बिंग करनी चाहिए। आप मेरे सिस्टर के बालों की लेंथ देख सकते हैं कि उसके बालों की लेंथ कितनी ज़्यादा अच्छी है और अब तो उसके बाल और भी ज़्यादा लंबे हो गए हैं। बिल्कुल सिल्की शाइनी स्मूथ स्ट्रेट बाल हैं। बालों में बहुत ज़्यादा टेंगल्स नहीं है और हेयर फॉल की प्रॉब्लम भी मतलब बहुत ज़्यादा नहीं है। मतलब थोड़े बहुत ही बाल निकलते हैं, बहुत ज़्यादा बाल उसके नहीं निकलते हैं। आप देख सकते हैं कि उसके बाल कितने ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं, बाल कितने ज़्यादा बिल्कुल स्ट्रेट बाल है, बिल्कुल भी करली बाल नहीं है और अभी बाल बिल्कुल गीले हैं। नेचुरली हम बालों को सूखने देंगे, सूखने के बाद उसे बालों में ऑयलिंग करनी है। ऑयलिंग करने के बाद ब्रेड, सिंपल सिंगल ब्रेड बना लेती है वो, बालों को ज़्यादा खुला या फिर मतलब बालों को ज़्यादा ड्राई वो नहीं रखती हैं। तो देखिए कॉम्बिंग करने के बाद बाल कितने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं, बालों की लेंथ कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही है। I hope guys आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। आपको ये वाली वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और आप कौन-कौन सी हेयर से रिलेटेड वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी मुझे ज़रूर बताना। होप गाइज़ आपने अभी तक वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया होगा और अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। ये दो चार बातों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपकी हेयर फॉल की प्रॉब्लम बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं होगी। अब जैसे समर है तो हमें हैवी हेयर ऑयलिंग नहीं करनी चाहिए, थोड़ा थोड़ा बहुत ही ऑयल लगाना चाहिए। होप गाइज़ आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। तो चलिए Friends, अब मैं मिलूंगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, bye.